रोयल्ज चेलेंजर्स बेंगलिरू की टीम के खिलाब मुंबई इंडेन्स की टीम की इत्यासिक जीत के बाद बदला IPL 2022 का पूरा पोइंस टेबल रोयल्ज चेलेंजर्स बेंगलिरू की टीम को लगा तगड़ा चटका मुंबई इंडेंस की टीम को मिली बड़ी खुसकबरी राजस्तान रोयल्स की टीम हुई है रान नमस्कार दोस्तों स्वागत ते एक बार फिर हमारे चैनल में मुंबई इंडेंस और रोयल चैलेंजर्स बेंगलरू की टीम के बीच आईपेल 24 के 25 महा मुकाबले के बाद पॉइंस टेबल में बड़ा उलिट फेर देखने को मिला तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बतेंगे कि अखिरकार इस मुकाबले के बाद पॉइंस टेबल का क्या हाल है कौन सी टीम कौन से इस्तान पर मुझूद है कितनी नेट अंडेंड है तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में मिले की तो इसे एंड तक जरूर देखे इस मुकाबले के बाद पॉइंस टेबल के पूरे हाल के बारे में तो फिलाल आखिरी पाइदान से हम बात करें तो आखिरी पाइदान पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम मुझूद है जहां पर दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने आईपिल के पांच मुकाबले खिले एक मुकाब जीता चार मकाबले हारे इस टीम के पास फिलाल दो पॉइंट मोजूद है नेटन रेड माइनस एक पॉइंट तीन साथ चीरो के साथ ये टीम नंबर दस पर बनी हुई है और दिल्ली कैपिटल्स की टीम के पास अब आई पिल के नो मकाबले बचे हुएं जिसमें से अगर दि बना पाएगी तो इस टीम के पास फिलाल दो पॉइंट मोजूद है नेटन रेड माइनस चीरो पॉइंट चीरो दो के साथ इस टीम ने फिलाल नंबर नो पर चेगे बना रखी है लेकिन अब ये टीम क्वालिफाई की रहा से लगबग पूरी तरह से बाहर हो चुकी इस ट अगर आटोई मुकाबलो को ये टीम बहतरीं तरीके से जीत बीचाती है फिर भी ये टीम लगबग वालिफाई की रहा से पूरी तरह से बाहर होती हुई दिखेगी तो इपर नंबर आट पर मुझूद है अब मुमबई इंडेंस की टीम ने आई पिल के पांच मुकाबले दो मुकाबले जीते तीन मुकाबले हारे इस टीम के पास फिलाल चार पॉइंट मुझूद है ने टन्रेड माइनस चिरो पॉइंट छे दो के साथ ये टीम फिलाल नंबर आट पर बनी हुई है लेकिन अब मुमबई इंडेंस की टीम को भी अब अपने बच्चे वे सबी मुमबई इंडेंस की टीम अपने मुकाबले कवाती है तो ये टीम भी क्वालिफाई की रहा से बाहर होती हुई दिखेगी लेकिन अब मुमबई इंडेंस की टीम काफी बहतरी नपॉम में उतर चुकी तो ऐसे में यहाँ पर मुमबई इंडेंस की टीम के 50% चांस बनते है कि वेक्वालिपाई में अपनी जगे बना पाईगी तो इस पर नमबर 7 पर मूझूद है पंजाब किंग्स की टीम जहां पर पंजाब किंग्स की टीम ने आई पिल के पाँच मुकाबले खिले 2 मقابلے जीते 3 मقابلے हारे इस टीम के पास फिलाल 4 पॉइंट मुझूद 9 टन डेड माइनस 0.196 के साथ इस टीम नंबर 7 पर जगे बना रही है यनि की पंजाब किंग्स की टीम के पास भी अब 9 मقابले बचे हुएं इसमें से इस टीम को 8 मकाबले बहतरी तरीके से जीतने होंगे और ये टीम बेक्वालिफाई कर जाएगी तो वहीं पर नमबर 6 पर मुझूद है गुजरा टाइटेंस की टीम जहां पर गुजरा टाइटेंस की टीम ने IPL के 6 मकाबले के लिए 3 मकाबले जीते तीन मकाबले हारे इस टीम के पास फिलाल 6 पॉइंट मुझूद है ने टन्रेड माइनस जीरो पॉइंट 6 तीन 7 के साथ इस टीम ने नमबर 6 पर जगे बना रिकी है यनि कि अब कॉलिफ हाई में अपनी जगे बनाने के लिए इस टीम को अपने बचे हुए 8 मकाबलों में से हर हाल में 7 मकाबले बैतरी तरीके से जीतने होंगे तब ही ये टीम कॉलिफ हाई बना पाईगी नेटन रेड़ प्लेस 0.344 के साथ इस टीम ने फिलाल नमबर 5 पर जगे बना रखी है और अब कौलिफाई में पहुंचने के लिए इस टीम के पास 9 मकाबले बचे हुए हैं जिसमें से इस टीम को 7 मकाबले बहतरी तरीके से जीतने होंगे और यह टीम भी टौप 4 में अपनी जगे बना लेगी तो ही पर टौप 4 टीमों के हम बात करें तो फिलाल नमबर 4 पर 4 नाई सूपर किंग्स की टीम मोजOOD है चांपर जाँ पर चेबने सूपर किंग्स की टीम ने आईपल के 5 मकाबले खेले तीन मुकाबले जीते दो मुकाबले हारे इस टीम के पास फिलाल 6 पॉइंट मुझूद है 900 प्लस 0.666 के साथ इस टीम ने फिलाल नमबर 4 पर जगे बना रही है लेकिन अब यहाँ पर टोप 4 में बने रहने के लिए इस टीम को भी अपने बचे वे 9 मुकाबलों में से बहतरी तरीके से 7 मुकाबले जीतने होंगे तब भी यह टीम क्वालिफाई कर पाईगी तो नमबर 3 पर लखनो सूपर जेंट की टीम मुझूद है जहाँ पर लखनो सूपर जेंट की टीम ने भी आईपेल के चार मुकाबले के ले तीन मुकाबले जीते एक मुकाबला हारा इस टीम के पास फिलाल 6 पॉइंट मुझूद है नेटन रेड पलस 0.775 के साथ इस टीम ने नमबर 3 पर जगे बना रखी है यानि कि यहाँ पर क्वालिफाई में इस टीम को भी पहुंचने के लिए अपने बच्चे वे 10 मुकाबलों में से हर हाल में 7 मुकाबले बहतरीन तरीके से जीतने होंगे और नेटन रेड को भी बहतरीन करना है तब यह टीम टॉप 4 में अपनी जगे बनाई रख पाईगी तो इस टॉप 2 टीम की बात करें तो फिलाल नमबर 2 पर कॉलकता नाइटराईडीस की टीम मुझूद है इस टीम ने नमबर 2 पर जगे बना रखी है यानि की कॉलकता नाइटराईडीस की टीम के पास भी अब यहां से 10 मुकाबले बच्चे हुए है जिसमें से इस टीम को 7 मुकाबले बहतरीन तरीके से जीतने होंगे तो इस पर नमबर 1 पर फिलाल राजस्तान रॉयल्स की टीम मुझूद है जहां पर राजस्तान रॉयल्स की टीम ने भी आईपिल के 5 मुकाबले खेले चार मुकाबले जीते एक मुकाबला हारा इस टीम के पास फिलाल 8 पॉइंट मुझूद है नेटन रेड़े प्लेस 0.871 के साथ इस टीम ने फिलाल नमबर वन पर जगे बना रखी है यानि कि राजस्तान रोयल्स की टीम के पास भी अब यहां से आई पिल के 9 मकाबले बच्चे हुए हैं जिसमें से इस टीम को सांदार परफॉमेंस करते हैं मकाबले बहतरी तरीके से और यह टीम भी क्वालिफाई के लिए पूरी तरह से तयार होती हुए दिखेगी यानि कि यहां पर टॉप और टीमों में फिलाल राजस्तान रोयल्स कोलकता नाइटराइडिस लकनो सूपर जेंस और चेनने सूपर किंग्स की टीम में काफी बहतरी इन पौम में चल दिए तो इस पर हैदराबाद की टीम भी इसी रेस में मौझूद है लेकिन गुजरा टाइटेंस की टीम की नेट हंडरेड अभी यहां पर बहतरी इन करनी है तो इसके साथ पंजाब किंग्स की टीम के लिए भी यहां से मुस्किले खड़ी होती हुए दिखेगी तो ऐससे मैं य क्या लगता है वो कौन सी चार्टी में रहेगी जो क्वालिफाई करेगी अपनी केमती राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करेता है निवाद दो